बच्चों, चैप्टर टेन, क्रिया जो हम पढ़े थे, उसका जो आधा पढ़े थे, आज हम आगे पढ़ेंगे। क्रिया के भेद, क्रिया के कितने भेद है? दो भेद, एक है सकर्मक, एक है अकर्मक। कितने भेद है? दो भेद है, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। देखो, सकर्मक क्रिया, शिवम खाना खा रहा है, ये है शिवम है कर्ता, खाना है कर्म और खा रहा है क्रिया। खरगोश गाजर खा रहा है, खरगोश है कर्ता, गाजर है कर्म, खा रहा है क्रिया। मयंक ने घर सजाया, मयंक है कर्ता, घर है कर्म और सजाया क्रिया। यहाँ पर क्रिया, जिन वस्तु में कर्म हो वहाँ सकर्मक क्रिया पाई जाती है। जहाँ पर कर्म होता है, क्या कर रहे हैं पता चलता है उसे, देखो वहाँ पर सकर्मक क्रिया कहा जाता है। सकर्मक क्रिया की पहचान, सकर्मक क्रिया की पहचान के लिए वाक्य की क्रिया से पहले क्या या किस लगाकर प्रश्न किया जाता है, ऊपर दिए गए हैं। मतलब हम, हमें अगर पता चले, ऐसे पता चले क्या खा रहा है, खाना खा रहा है, क्या कौन खा रहा है, एक क्या है, गाजर है, ऐसे अगर पता चले तो उसको सकर्मक क्रिया बोलते हैं। शिवम क्या खा रहा है? खाना। खरगोश क्या खा रहा है? गाजर। मयंक ने सजाया घर। ऐसे अगर पता चले उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। अकर्मक क्रिया, कुत्ता भौंक रहा है, कर्ता और क्रिया। कौवा उड़ रहा है, कर्ता और क्रिया। मनु रो रही है, कर्ता और क्रिया। जिन शब्द में क्या है, इन वाक्यों में क्या या किस, किसे प्रश्न करने पर कोई उत्तर नहीं मिलता। यहाँ पर हम क्या कर रहा है, क्या कर रहा है, कुत्ता क्या कर रहा है बोल, बोलने से प्रश्न मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। ऐसे ही क्या और किसे नहीं मिलता है तो अंत में ये क्रिया अकर्मक क्रिया है। ये सब क्या है? अकर्मक क्रिया है। जिन वाक्यों में कर्म नहीं होता वहाँ क्रिया, क्रिया अकर्मक क्रिया होता है। जिन वाक्यों में क्या नहीं होता, कर्म नहीं होता, उसे अकर्मक क्रिया बोलते हैं।